दोस्तों, जब ये बात आती है हाई graphics गेम की या फिर ऐसे सॉफ्टवेयर यूज करने की जिनमें थ्री डी animations होते हो, तो वहां पे एक टर्म आप अक्सर सुनते हैं, वो है Graphic Card. अब ऐसे में एक टर्म जरूर आती होगी आपके दिमाग में कि Graphic Card होता क्या है, दूसरी चीज कि graphics ही क्या होता है, और इससे भी इंपॉर्टेंट एक टर्म है कि पिक्सल क्या होता है। ये तीनों चीजें आपस में कहीं ना कहीं कनेक्टेड है, जो कि आज की इस वीडियो में आप बेस टू बेस और आसान भाषा में समझने वाले हैं। सो आज की इस वीडियो में आप समझेंगे कि Pixels क्या होता है, graphics क्या होता है, और साथ ही क्या आपको Graphic Card की जरूरत है या नहीं, और Graphic Card की जरूरत क्यों है। सो मेरा नाम है राहुल और शुरू करते हैं आज का टॉपिक। अब सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि पिक्सल क्या होता है। देखो दोस्तों, नॉर्मली जितने भी इमेजेस आप देखते हो, जितने वीडियोस आप देख रहे हो, इनफैक्ट जो वीडियो अभी आप देख पा रहे हो, ये बिल्कुल कलरफुल वीडियो है। कहने का मतलब एक होती है ब्लैक एंड व्हाइट, एक होता है कलरफुल। अब अगर यहाँ पे हम प्रिंटर का एग्जाम्पल लें तो आपने नोटिस किया होगा कि जब हमें black and white print out निकालना होता है तो सिर्फ वहाँ ब्लैक कलर होता है, लेकिन जब मुझे कलर प्रिंट आउट निकालना होता है तो वहां पे तीन चार मल्टीपल कलर्स होते हैं। नॉर्मली रेड होगा, ब्लू होगा और भी एक आध कलर वहां पे होता है। तो वो क्या करते हैं, आपको कलर प्रिंट आउट देते हैं। क्लियर हो पा रहा है? वो क्या करते हैं, आपको कलर प्रिंट आउट देते हैं उन कलर्स के कॉम्बिनेशन में, चाहे उनके कॉम्बिनेशन से वहां पे ग्रीन निकले या फिर ब्लू निकले या फिर पर्पल निकले, वायलेट, कोई सा भी कलर निकल रहा हो। तो बेसिकली होता है ये आरजीबी फॉर्मेट। आरजीबी फॉर्मेट की मदद से आपको अलग-अलग different types of colour mix up करके मिल जाते हैं। अब यहाँ पे होता क्या है कि मैं इसकी बात क्यों कर रहा हूं, आप जितने भी इमेजेस यहाँ पे देखते हो, अगर आप उसे माइक्रोस्कोप से जूम करोगे तो आपको एक ऐसा ही आरजीबी फॉर्मेट नजर आएगा जिसको बोलते हैं Pixels. तो नॉर्मली जो ये स्क्रीन अभी आप देख पा रहे हो या फिर कोई इमेज आप स्क्रीन पे देखते हो, वो बनी होती है पिक्सल से। अब ये Pixels होते हैं आपके आरजीबी फॉर्मेट में, बहुत ही छोटे-छोटे Pixels होते हैं जो कि मिलकर एक इमेज को बनाते हैं। अब यहाँ पे आपने एक टर्म नोटिस की होगी अपने स्क्रीन में कि one two eight zero into seven two zero pixel, four K pixel, thirteen sixty six pixel, इस तरीके से आपने नोटिस किया होगा। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। आप क्या करो कि एक इमेज आप केबी में डाउनलोड करो और एक इमेज कोई ले लो डीएसएलआर की, जो कि जीबी में हो या फिर ज्यादा एमबी में हो वो। अब दोनों को आप जूम करो, आप नोटिस करना कि जो आपकी केबी वाली इमेज है, थोड़ा नोटिस करना कि जैसे ये बड़ा होगा उसके बाद ये फटने लग जाएगा और इसके जो Pixels हैं वो आपको नजर आने लग जाएंगे, फटे हुए ही वो पिक्सल ही होते हैं छोटे-छोटे। लेकिन जो आपकी इमेज है जो डीएसएलआर से आपने खींची है या फिर बड़ी एमबी में इमेज है, उसके Pixels नहीं फटते जल्दी, तो बिल्कुल नहीं फटते। तो उसको आप कितना भी बड़ा कर लो तो उसका रेजोल्यूशन नहीं फटता। तो एक्चुअल में इसका रीजन क्या होता है? इसका रीजन ये होता है कि अगर आप उस वीडियो को या फिर उस इमेज को किसी बड़ी जगह पे भी खोल रहे हो, जैसे कि फोन में अगर कोई फोटो मैंने खोली जो केबी में, तो बिल्कुल साफ-साफ नजर आएगी, लेकिन उसी को मैं टीवी में खोल दूं तो क्या होगा, उसका पिक्सल फटने लग जाता है। आप लोगों ने अगर अभी टाटा स्काई या कोई चीज लगा रखा है तो आपने देखा होगा कि जो एचडी चैनल्स नहीं है, अगर आप उन्हें बड़े एलईडी में या फिर एलसीडी में खोल रहे हो तो वहां पे वो बात नहीं आती, वो क्लैरिटी नहीं आती जो एचडी चैनल्स की आती है। तो वही होता है पिक्सल रेट। नॉर्मली की पिक्सल से एक इमेज बनती है, लेकिन उसमें कितने ज्यादा पिक्सल है वो डिपेंड करता है उसकी क्लैरिटी पे और उसकी क्वालिटी पे। कि अगर एक केबी में वाला साइज वाली इमेज आपके पास है तो उसमें पिक्सल रेट कम है, आप उसके डिटेल्स में जाओ, प्रॉपर्टीज में जाके डिटेल में चेक करो तो वहां पे आपको 660 पिक्सल मिलेगा, किसी में आपको 1280, किसी में 4K, इस तरीके से पिक्सल मिलेगा। इसका मतलब यही है कि आप उसे इतनी स्क्रीन तक रिजोल्यूट कर सकते हो, वो इतना ज्यादा बड़ा होगा तो फटेगा नहीं, वो इतने अच्छे से चलेगा। क्लियर हो पा रहा है? तो पिक्सल क्या है कि नॉर्मली कोई भी स्क्रीन या कोई भी विजुअल इमेज आप देख रहे हो, वो सब कुछ की जो बेसिक यूनिट है वो होती है पिक्सल। अब यहाँ पे जो हमारी सेकेंड टर्म आती है वो है graphics. तो यही दोस्तों ग्राफिक होता है, जितने भी इमेज, एनिमेशन, वीडियोस, games, जितने भी स्क्रीन आप देखते हो वो सब क्या है, हमारी graphics है। तो graphics का पिक्सल रेट किसी का कम है, किसी का ज्यादा है। तो graphics बेसिकली क्या है, images, videos, animation, games, जितने भी चीजें आप चला रहे हो वो सब क्या है, graphics. अब यहाँ पे एक चीज जो हमारी सबसे लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको आप बिल्कुल ध्यान से समझना, वो है Graphic Card. अब देखो Graphic Card आपके सिस्टम में पहले से ही होता है। अब बोलोगे ये कैसे, हमें तो अलग से लगाना पड़ता है। देखो नॉर्मली Graphic Card का मतलब पहले की अगर बात हम करें तो उसका नाम था वीडियो कार्ड। अब ये वीडियो कार्ड क्या होता है, देखो जितनी भी चीजें आप कंप्यूटर में करते हो किसमें होती है, सीपीयू में। सब कुछ किसमें हो रहा है, सीपीयू में हो रहा है, और वो सीपीयू में ऑलरेडी कोडिंग होके होती है। हम तो यहाँ पे नॉर्मल लिख रहे हैं, लेकिन सीपीयू को इंस्ट्रक्शन किसमें मिलती है, 0101 में मिलती है। अब वही इंस्ट्रक्शन को वो एज अ आउटपुट एक स्क्रीन पे रिप्रेजेंट करने के लिए एक आउटपुट अलग से फॉर्मेट बना के वो स्क्रीन पे रिप्रेजेंट करता है सेकंड से भी कम टाइम में, उसके लिए उसको चाहिए होता है वीडियो कार्ड। एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं कि नॉर्मली आप अपने मॉनिटर और सीपीयू को कैसे कनेक्ट करते हो, एक ब्लू वायर से, जिसको हम बोलते हैं वीजीए। वीजीए का पूरा मतलब क्या होता है, वीडियो ग्राफिक अरे। कहने का मतलब वो जो वीजीए पोर्ट आपको मिलता है वो एक्चुअल में वीडियो कार्ड का पोर्ट होता है जो कि आपके सीपीयू में लगा होता है। उसी की वजह से जितने भी इमेजेस, वीडियोस या एक स्क्रीन आप देख पाते हो। तो नॉर्मली जो हम सीपीयू और मॉनिटर को कनेक्ट करते हैं उस ब्लू वायर से, जो ब्लू पोर्ट है वो ब्लू पोर्ट होता है वीडियो कार्ड का पोर्ट, जो कि आपके मदरबोर्ड में लगा होता है। अब अगर आज के सिस्टम्स की बात करें, जैसे इंटेल के कुछ प्रोसेसर्स है, तो उसमें ऑलरेडी आपको graphics मिलते हैं, मतलब एक लेवल के एचडी graphics आपको मिलते हैं, जहां पे आप नॉर्मली जो छोटे मोटे वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर हो गए, जैसे मैं फिल्मोरा की बात करूं तो फिल्मोरा को अगर आप हाई लेवल पे यूज नहीं करना चाहते, अभी उस पॉइंट पे भी आएंगे कि एनिमेशन के लिए क्यों जरूरत है, अगर आप कुछ सॉफ्टवेयर्स को, कुछ games को हाई लेवल पे, बहुत ही हाई लेवल पे यूज नहीं करना चाहते, जहां पे जो पिक्सल रेट है वो लिमिट से ज्यादा नहीं है, तो आपको अलग से Graphic Card लगाने की जरूरत नहीं है। कहने का मतलब कि यहाँ पे जो graphics आपको मिलते हैं, जो इंटेल एचडी graphics आपको ऑलरेडी इनबिल्ट मिलेगा या फिर आप कह लो उसे इंस्टॉल आपको करना पड़ता है, तो वो जो आपको मिलता है सिस्टम में पहले से, उसकी मदद से आप काफी games या काफी वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स या फिर इनफैक्ट मैं बात करूं फोटोशॉप की भी, तो वो अच्छे से यूज कर सकते हैं, उतना इनफ है।
लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे जी टी ए फाइव की, या फिर मैं बात करूँ कोई ऐसे सॉफ्टवेयर के जो कि थ्री डी एनिमेशन सॉफ्टवेयर होते हैं जहाँ पे एनिमेशंस बनती है या फिर वी एफ एक्स डलता है, वहां पे हमें इसकी जरूरत क्यों पड़ती है। देखो एक चीज अभी मैंने आपको क्लियर करी कि पिक्सल कम होते हैं, पिक्सल ज्यादा होते हैं। जो इमेज जितनी ज्यादा बड़ी होती है उसको खुलने में थोड़ा टाइम तो लगता ही है, graphics लोड लेने में टाइम लगता है ना उसका, और जो आपकी केबी वाली इमेज है वो झट से खुल जाएगी। ऐसा क्यों होता है? अब यहाँ पे आप टर्म समझो कि जो जी टी ए फाइव है, अगर आपने खेला होगा तो आपने नोटिस किया होगा कि वहां पे आप अभी कार चला रहे हो और कितनी स्पीड में कार मूव हो रही है, और जितनी स्पीड में कार मूव हो रही है उतनी स्पीड में वहां पे पिक्सल बनता जा रहा है। उस पिक्सल की वजह से तो आपको लगता है ना कि यहाँ पे थ्री डी टाइप दिख रहा है। एक तो नॉर्मल वीडियो आपने जो जी टी ए खेला होगा, वाइस सिटी जो पहले खेला होगा, उसमें क्या आपको इतनी जल्दी फील होता है कि अरे यहाँ पे पेड़ आ रहा है, यहाँ पे जल्दी आ रहा है, या फिर हमें इतना साफ साफ नजर आ रहा है। और उस गेम को जो जी टी ए फाइव है उसको आप जितनी बड़ी स्क्रीन में खेलते हो आपको उसका पिक्सल फटता हुआ नहीं दिखता। नोटिस करना कि आप अगर बड़े स्मार्ट टीवी में खेल रहे हो तभी आपको ज्यादा मजा आता है, उसका पिक्सल नहीं फटता, वो बना ही बड़ी चीज के लिए। इसी तरीके से जो एनिमेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, अब उनसे जो वीडियोस बनेगी, जो एनिमेशंस बन रहे हैं, वो अगर हम बड़ी टीवी में, एच डी टीवी में चला रहे हैं तो भी उसका पिक्सल नहीं फटता। कहने का मतलब क्या है कि अगर मैं किसी सॉफ्टवेयर में उसे बिल्ड कर रहा हूँ तो फटाफट क्या हो रहा है कि उस चीज को मुझे पिक्सल्स बनाने पड़ रहे हैं। अब वो पिक्सल्स बनाने के लिए, उतना हाई रेजोल्यूशन पिक्सल बनाने के लिए मुझे हाई लोड ग्राफिक चाहिए, जो कि इंटेल एच डी ग्राफिक या फिर नॉर्मल जो वीडियो कार्ड आपके मदरबोर्ड में होता है वो इनफ नहीं होता। इसी कारण से हमें Graphic Card डलवाना पड़ता है, ताकि हम काम तो उसमें भी हो जाएगा लेकिन अटक अटक के होगा। आप जो जी टी ए फाइव की मैं बात करूं तो चल तो उसमें भी जाएगा, लेकिन जो एक्यूरेसी आपको मिल रही थी या फिर जो एक फ्लुएंसी मिल रही थी वो आपको नहीं मिलेगी, वो अटक अटक के चलेगा। तो जाहिर सी बात है पिक्सल लोड लेने में क्या लेगा, जो ग्राफिक है वो टाइम लेगा। और जो ग्राफिक का रेशियो आप बढ़ा देते हो, जो Graphic Card होता है उसका रेशियो प्रॉपर दो जीबी का हमने Graphic Card ले लिया, अब वो पूरा दो जीबी जो Graphic Card है वो सिर्फ और सिर्फ क्या करेगा, graphics को लोड लेगा, सिर्फ और सिर्फ क्या करेगा, graphics को लोड लेगा। जिस वजह से आपके जो games हैं या फिर हम बात करें जो थ्री डी एनिमेशन सॉफ्टवेयर है, वी एफ एक्स सॉफ्टवेयर है, वहां पे हमें Graphic Card की जरूरत पड़ती है। आशा करता हूं दोस्तों ये जो जानकारी वो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक करना, अपने दोस्तों के बीच में ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, साथ ही एक छोटा सा कमेंट करके जरूर बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you.